हालो इस्टुडेंट्स मैं वीपी सिंग आज आपके लिए नॉर्मल सब ग्रूप का फर्स्ट लेक्चर लेके आया हूँ इस लेक्चर के अंदर में आपको नॉर्मल सब ग्रूप की डेफिनेशन बताऊंगा एक ठ्योरम प्रूफ करके दिखाऊंगा और एक इंग्पॉटे आपके लिए देनी हैं वो भी बताऊंगा ठीक है तो सबसे पहले हम देखते हैं नॉर्मल सब ग्रूप की डेफिनेशन क्या है कि कोई एलिमेंट हम जी का लेते हैं और एक एलिमेंट लेते हैं एच का सपोज करिए मैंने यह एच जो एलिमेंट है यह ले लिया कैपिटल ए एच का और एक सधी का अगर मैं आपसे यह कंडिशन रख दूं एक्स मे विल्मेंट हैं इस और अगर इस कंडिशन में रख दे तो यह जो आंसर आया है ये भी belong करेगा h को, जहाँ पर x belong करता है g को, तो इसका नाम रख दिया normal definition, subgroup से ही normal subgroup रखा है, ठीक है, तो definition लिखते हैं, फिर इस पर important theorem, इसकी 4 theorem है, 4 theorem बताऊंगा, center of a group की 100% एक theorem है, वो भी बताऊंगा, पर वो कौन-कौन से lecture में आएंगी, वो आज ही बताऊंगा, चलिए definition लिखते हैं, ये normal subgroup लिख रहा है, दिखाई न दे रहा हो, और lecture 1, इसकी definition देखिए, a subgroup n, subgroup n, यहां मैं n से denoted करूँगा इससे, subgroup को, of a group, group g, is set to be normal subgroup, यह normal लिख रहा है, normal subgroup, of g, लेकिन इसकी सर्थ है कब, if xn, x inverse belong करेगा n में, यह जो element है, जहां पर x element होगा g का, और n element होगा capital n का, कोई खास definition नहीं है, एक lang में ही मैंने definition बना दी, दुबारा देख लीजिए, मेरी बच्चो, a subgroup n, of a group g, is set to be normal, normal कहलाएगा, कब कहलाएगा normal subgroup, of g, if यदि, g का इधर element और उसका यहां inverse, और बीच में element हम रख दे, subgroup का, तब यह normal subgroup में belong करते हैं, जहां x किसका है, g का है, और n किसका है, capital n का है, अब इस पर मैं आपको top most theorem दे रहा हूं, a subgroup n, a subgroup n, of a group g, is a normal subgroup, normal subgroup, if and only if, जब question में if and only if आ जाए, तो वहाँ पहले हम proof करते हैं, फिर उसका ultra proof करते हैं, जिसे conversely कहते हैं, या किसी-किसी theorem को दो type से भी proof करते हैं, या किसी-किसी theorem को हम sufficient और necessary condition द्वारा solve करते हैं, चलिए इसे कैसे करेंगे, वो बताएंगे, if and only if, x and x inverse equal to n, where as x belongs to g, teacher इसको for every या for only बोलते हैं, मैं इसे where as बोलता हूँ, ठीक है, आपकी चाहिए आप कुछ भी बोलें, अब proof में आप, को मैं simple way में बता हूँ, आप किताबों में तो पता नहीं क्या-क्या हो रहा है, जब इसका proof करें, तो या तो इस definition को उतार दें, या फिर इसे उतार दें, इसकी एक definition बीच में और रह गई है, वो मुझे लिखनी थी, तो इस theorem के बाद, पहले मैं उस definition को लिखता हूँ, एक चोटी सी, इसके बाद आप लिखना उसको, तब proof करेंगे, ठीक है, एक चोटी सी लाइन रह गई, वो भी बताते हैं, तो इसके बाद मैं हैं लिख रहा हूँ, और दूसरे तरीका से कैसे होगी, वो मैं यहां दिखा रहा हूँ, ठीक है, इस लाइन में, यहां से, दूसरे तरीका से, एक तो यह है, सेकिन डेशिनेशन टीचरों ने बनाई है, वो भी बहुत अच्छी है, एक लाइन की है, और वो थ्योर्मों में यूज होती है, तो सेकिन टाइप की देखिए, एन इज एन नॉर्मल सब ग्रूप, नॉर्मल सब ग्रूप, औफ जी, इफ एंड अउनली इफ, इसका मतलब और इस दिने बड़े का, इफ एंड ओली इफ, या केवल ऐसे लिख सकते हो, एक ही मतलब होता है, तब बताया, एक्स, एंड, एक्स इनवर्स, सबसेट, एंड, एंड, यह, जो भी है सब कुछ, किसका होगा, नॉर्मल सब ग्रूप का सबसेट वे एर एज जहां पर X बिलॉंग करेगा G में, तो जो एलिमेंटें ये X किसमें होंगे G में, तो ये लाइन भी आपको और करके लिख लेनी है आईए अब इस थ्योरम का प्रूफ करके दिखाते हैं, इसमें लिखा है if and only if, तो मेरे बच्चों पहले मैं इससे प्रूफ करूँगा, फिर इसकी conversely प्रूफ करूँगा, तब जाके ये complete theorem होगी, एक एक point के लिए करूँगा, ठीक है, चलिए, प्रूफ लेट X and X inverse equal to N, whereas X belongs to G, ये मैंने माल लिया, कि ये इसके बरावर होता है, और होगा ही, क्योंकि X से X कट जाएगा, क्योंकि एक दूसरे के inverse हैं, तो N equally आएगा, तो मैंने माल लिया, ये N के equal है, whereas X किसका element है, G का, ताव 100% X and X inverse subset होगा N का, जहाँ पर X belong करेगा G में, जब ये इसके बरावर है, तो ये N का subset भी होगा, के लिया, subset होगा, तो ये definition आ गई, ये वाली definition जो लिखी है, इसके पास लिखेंगे, इसे theorem में नहीं लिखेंगे, तब मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, therefore, N is a normal subgroup of G, अगर आपको ये ऐसे नहीं लिखनी आती, तो केवल इसको दुबारा उतार देंगे, प्रूफ में, लेकिन conversely तो conversely के according होगी, अगर आप नहीं समझ पाते हैं, तब की बात है, वैसे सिर्फ deadline लिखी है, मैंने कोई ज़्यादा नहीं लिखी, mathematics के according समझाता हूँ, theorem जैसा लगने नहीं नहीं दूगा, ठीक है, अब conversely proof करते हैं, हम conversely में उल्टा लेके चलेंगे, क्या लेके चलेंगे, उल्टा लेके चलेंगे, मैं कह रहा हूँ, मान लीजिए, let n is a normal subgroup, normal subgroup, of g, के लिए, जब normal subgroup है, तो मेरे प्यारे बच्चों में लिख सकता हूँ, x n, x inverse subset n, whereas x belongs to g, इसको मैंने number 1 दे दिया, अब मुझे ये दिमाख लगाना, ये तो मैंने अभी definition ही उता रही है, कि मुझे ये proof करके दिखाना आया, ये proof करने के लिए, मैं इसमें क्या क्या कर सकता हूँ, वो देखते हैं, एक बात बताए, जब x g में है, तो x inverse भी g में होगा, नहीं, वो group ही नहीं है, 100% कोई भी element अगर g में है, और वो group है, तो उस element का inverse उसके अंदर होता है, 101%, इसलिए, when, जब x belong कर रहा है g में, तो x inverse भी belong करेगा g में, तो इसमें जहां-जहां x लिख रहा है, वहां x inverse कर दीजिए, करें, तो इसकी जगे पे आएगा x inverse, and, इस x की जगे पे आएगा x inverse, और उपर वाला inverse है, मैंने सिर्प x की जगे पे लिखा inverse यह रहा, subset n, अब यहां लिखोगे x की जगे पर, x inverse belongs to g, यह बात सही निकली, इसे solve कर लेते हैं, यह तो हमारा आया x inverse, यह कट गया inverse से inverse तो केवल x है जाता है, पता है ना, 1 upon 1 upon 2, वो 2 हो जाएगा, ऐसे यह है, और यह subset होगा n का, जहां पर, मैं इसका उल्टा प्रूफ कर दूँ, ऐसे, n subset x n, x inverse, ऐसे कर दूँ, तो हम यह जानते हैं, मेरी बच्चो, a subset b, b subset a, equal b होता है, अब मुझे ऐसा बनाना है, ऐसा बनाने के लिए, हैं मैं क्या कर सकता हूँ, वो देखिए, मैं यहां multiply कर रहा हूँ, x की, x inverse, n, x, bracket और इधर कर रहा हूँ, inverse की, तो जैसे आपने इधर करी है, ऐसे ही आपको इधर करना होगा, दौनों तरफ कर सकते हैं, ऐसा rule लई है कि यह की तरफ करें, करना होगा तो दौनों तरफ, तो यहां मैंने x की की, तो यहां हो गया xn, और यहां x inverse की करी, तो यहां x inverse, कोई परिशानी नहीं, इधर x की कर दी, left की तरफ और right की तरफ x inverse, अब इसको आप खोलिए, तो यह हो गया x, x inverse, n, x, x inverse, subset, x, n, x inverse, आपको पता है, यह one हो गया, identity, यह भी identity, सिर्फ बचा n, और यह subset होगा, xn, x inverse, जहां पर x belongs to g, यह नम्मर दे दिया मैंने 2, अब हमने क्या देखा मेरी बच्चों, first and second से, देखो यह subset n का है, इसका उल्टा यहां लिख रहा है, n subset इसका, कहने का मतलब, आपने 10th या 12th में पढ़ा होगा, a subset b, b subset a, तो 100% a equal to b, तब मैं क्या लिख सकता हूँ, by first and second से, यह कहा है, first यह रहा, second यह रहा, xn, x inverse, equal to होगा, n के, जहां पर, x belongs to g, यह मैंने proof कर दिया, तो इसमें आपको, कोई line gap नहीं करनी, आपने नहीं लिखी है extra, एक भी point आपने miss कर दिया, तो theorem गलत होती चली जाएगी, इसलिए आपको साबधानी से करना है, एक-एक point मैंने समझाया है, फिर देख लीजिए, इसको आप चाहें, तो जोंकी त्यों उतार सकते हैं, इस line को, इस proof को करने के लिए, यहां subset दिखाना है, अब दिमाग में लाना है कि equal कैसे लाएं, तो इसका उल्टा मुझे बनाना चाहिए, ये वाला, और ये वाला कैसे कैसे बनेगा, वो सब मैंने आपको दिखाया है, उमीद करता हूँ, ये theorem आपको पसंद आई होगी, अभी एक theorem और दे रहा हूँ, next lecture में top most theorem होगी, उससे next lecture में top most theorem होगी, वो आज ही बता रहा हूँ, लेकिन वो जबी मिलती हैं सारे lecture, कि जब आप channel की membership ले ले, आप सोचते हैं, 399 रुपे कोई बड़ी बात नहीं है, आप offline में 2000 रुपे देते हैं, एक book के मैं लेता हूँ, लेकिन मैं उन लोगों की help करता हूँ, कि जहां coaching नहीं है, जहां परिशानी है, और मुझे ये भी पता है, कि मैं हर doubt किलियर करता हूँ, ऐसी कोई point नहीं है, किसी भी theorem में जो मैंने clear ना किया हो, तो आज ही ले ली दी, अब 2-5 माईने बचें एक्जाम में, और फिर पस्तावने के सेवा कुछ नहीं रहता, आदत है कि model paper से, model paper में पढ़ाएगा कौन, कौन बताएगा आपको की important theorem है, कोई YouTuber नहीं बताता, मैं इसलिए बताता हूँ, मैं fees लेता हूँ, मेरे चैनल पर membership जोईन करोगे, तभी वो important theorem आपको मिलेंगी, कोई भी YouTuber 10-15 वीडियो देता है, simple-simple theorem बस, बाकि कोई नहीं देता, मैं 70 वीडियो दे रहा हूँ एक book में, इसका मतलब हर topic दे रहा हूँ, तो चैनल की membership ले ली जिए, join पर click करें, full course BSC, MSC वाला level ले, बस आप जिस app से लेंगे, जिस app से payment जमा करेंगे, उस app का UPID नमर लिखना पड़ता है, जो उस ही में होता है, और YouTube जो आपने जिस Gmail ID से YouTube बनाया है न, वो Gmail ID का password आपको जरूर मालूम होना चाहिए, अगर password मालूम नहीं है, तो फिर हम membership नहीं ले सकते हैं, चलिए next theorem देखते हैं, next theorem भी important है, prove that every subgroup, every subgroup, subgroup लिख रही है, of an avalian group, avalian group, और यह क्या होगा, is normal होगा, normal subgroup, हमें इसके अंदर सिर्फ एक बात दे रखी है, कि जो group है, वो avalian है, सिर्फ क्या है, avalian, दूसरी बात यह ध्यान रखना है, group के अंदर जो element आप लेते हैं, उसका inverse भी उसके अंदर होता है, बस इसी से proof कर दूँगा, चलिए proof, let h be a subgroup, of an avalian group जी, avalian group जी, मान लीजिए मेरे बच्चो, मैंने लिख दिया, h subgroup है जी का, और जी क्या है, avalian group है, क्योंकि वो तो दे रखा है, given में, let a belongs to g, and h belongs to capital h, यह element subgroup का है, और यह किसका है, g का है, अब उसने देख्या रखा, वो मैं लिख रहूं हूँ, वी है उसने एक सर्थ दे रखी है, h a inverse equal to a inverse h, यह given है, क्या, g is an avalian, इसलिए मैंने लिख दिया, h element का, और एक g का element, दौनों को commutative दिखाया है, आप यहाँ पर a भी लिख सकते थे, तो फिर तुम्हें a inverse की multiply करनी पड़ती, उससे कोई फरक नहीं है, यह हम लिख सकते हैं, commutative a.b equal b.a, क्योंकि यह avalian है, अब मुझे बनाना है, यह normal subgroup, तो मुझे यह दिखाना है, कि एक तो ऐसी किरिया बन जाया, ऐसी वाली, और यह जो element है, यह किसका दिखाई दे, h का, तो मैं normal subgroup कह दूँगा, उसके लिए देखिए, इस a को अगर मैं इधर ले जाता हूँ, यहां से h a inverse, या एक काम करो, इस पूरे में a की multiply कर दो, a h a inverse, इधर एक ही करोगे, तो इधर भी एक ही करोगे, a a inverse h, आपको दिखाई दे गया होगा, सेम बन रहा है, और यह क्या होता है, a h a inverse equal to e h, और हम जानते हैं, a h equal to h होता है, तो a h a inverse equal to h, clear, हम यह भी जानते हैं, जो h है वो किसमें belong करता है, capital h में, इसका मतलब a h a inverse belongs to, capital h, जहां पर small h किसका है h का, और a किसका है g का, clear हो गया ना है, फिर देख लिए इसको लेके चले, a की दौनों तरफ multiply, यह मुझे बनाना था, यहां e h, यह h होता है, जब यह value h की हैं, और h इसमें है, तो यह किसमें belong करेगा, capital h में, जब h belong करे, capital h और a belong करेगा g में, इसका मतलब यहां e h क्या है, normal subgroup है, तो इसका मतलब यह हुआ, h is a normal subgroup, of an avelian group g, तो मेरे प्यारे बच्चों, आज की वीडियो कैसी लगी, प्लीज एक प्यारा सा कमेंट करना, और हाँ, lecture 2 में, जो top most थेओरों में, वो कौन सी हैं, वो बता रहा हूँ अभी, lecture 3 में, जो मैं देने वाला हूँ, top most theorem, वो भी आप देखते जाएं, इसके इन सौट ले लीजिए, तो अब मैं आपको, वो theorem बता रहा हूँ, जिनमें दावे के साथ, एक एक एक्जाम में आएगी, 100%, मुझे 22 एर का experience है, 100% एक एक्जाम में अगर आ गई, तो आपके 399 रुपे बसूर, तो वो कौन कौन सी theorem है, वो देखिए, lecture 2 में हम आपको, दो theorem लेके आ रहे हैं, top most theorem है, normal subgroup की, एक तो हमने करा दी आपको, दो देखिए, यह कह रहा है, यहां तक तो यह definition है, if and only if, इसके बाद प्रूफ करनी है, क्या, यह करनी है, each left coset of n in g, is a right coset of n in g, normal subgroup की द्वारा, हमें left coset equal दिखाना होगा, right coset के, दूसरी देखिए, second theorem हम लेके आए हैं, इसी में, a subgroup and of a group g, is a normal subgroup, यहां तक तो यह definition है, if and only if, the product of two right coset of n in g, is again a right coset of n in g, यह कह रहा कि, दो right coset की में multiply करूं, तो answer भी right coset आता है, तो यह दोनों theorem आपको lecture 2 में मिलेगी, normal subgroup के में, lecture 3 में आपको हम बहुत कुछ लेकर आए हैं, lecture 3 में हमने यह दो theorem subgroup की थी, क्योंकि यह top most theorem है, और मुझे आपको जरूर देनी थी, तो subgroup की है यह वाली थी, lecture 3 में, the intersection of two subgroup, is again a subgroup, यह subgroup की theorem है, number 1 पर आती है यह, हर साल exam में आती है, the union of two subgroup, is not necessarily a subgroup, यह theorem दूसरे नमर की है, हर किताब में मिलेगी, subgroup के में, यह दौनों theorem, तीसरी theorem, third theorem, इन में चार theorem होती है, normal की, हर writer की book में, चारों दे रहा हूं, तो fourth theorem यह रही, क्योंकि एक तो आज lecture में, proof कर चुका, दो इसमें दे रहा हूं, और third, चौथी यह रही, तीन हो गई, दो इसमें एक पहले दे दी, और यह चौथी, the intersection of two normal subgroup, is again a normal subgroup, top most theorem है, इसके बाद मैंने और भी दिया है आपको, center of a group की a की theorem होती है, तो center of a group क्या होता है, उसको define किया है, फिर उसकी a की theorem है, the center z of a group g, is a normal subgroup, यह मैंने proof करके दी है, अगर normal subgroup में कोई और थ्योरम तुमारी book में हो, तो please comment में लिख देना, उसे prove करके दूँगा, ठीक है, तो आज की वीडियो कैसी लगी मेरी बच्चों, एक प्यारा सा comment जरूर करना, इसके इन सॉट ले लीजिए,